नमस्कार, VKB News के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं Desh Pradesh और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। भाजपा ने महाराष्ट्र से राज्यसभा के लिए तीसरे उम्मीदवार को खड़ा किया है। इसके साथ ही महाराष्ट्र में छठी सीट के लिए करीबी मुकाबले का मंच तैयार हो गया है। तो केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बेटे और बीजेपी विधायक नितेश राणे ने शिवसेना सांसद संजय राउत पर जमकर निशाना साधा है। वहीं कांग्रेस में राज्यसभा के उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होने के बाद काफी नाराजगी देखी जा रही है। इसी बीच एक अजीबोगरीब शादी चर्चा में है। बीड जिले के एक गांव में दुल्हन पहले दूल्हे के गले में एक बड़ा सा सांप डालती है, फिर दूल्हा एक बड़ा सा अजगर दुल्हन के गले में डाल देता है। तो उधर पुणे स्थित भारतीय मौसम विभाग ने महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में प्री मानसून बारिश की भविष्यवाणी की है। ये बारिश 30 मई से शुरू हो सकती है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। भाजपा ने महाराष्ट्र से राज्यसभा के लिए तीसरे उम्मीदवार को खड़ा किया है। इसके साथ ही महाराष्ट्र में छठी सीट के लिए करीबी मुकाबले का मंच तैयार हो गया है। महाराष्ट्र में राज्यसभा की छह सीटें खाली हुई है, जिनमें कांग्रेस और राकांपा के पास एक एक सीट जीतने के लिए पर्याप्त संख्या है, जबकि भाजपा के पास दो सीटें जीतने के लिए पर्याप्त विधायक है। शिवसेना के पास एक उम्मीदवार को राज्यसभा भेजने के लिए पर्याप्त संख्या है। हालांकि उसे अपने दूसरे उम्मीदवार का चुनाव सुनिश्चित करने के लिए अपने सहयोगियों और अन्य निर्दलीय उम्मीदवारों से 30 और वोटों की आवश्यकता है। दरअसल भाजपा अपने बलबूते दो सीट जीत सकती है। कांग्रेस, शिवसेना और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एक एक सीट अपने बलबूते जीत सकती है। साथ ही महाविकास आघाड़ी में शामिल तीनों दलों के पास एक अन्य सीट जीतने के लिए अतिरिक्त वोट होंगे। शिवसेना अपनी दूसरी सीट जीतने के लिए इन्हीं वोटों पर निर्भर है। भाजपा ने तीसरे उम्मीदवार धनंजय महादिक को आगे बढ़ाकर चुनाव को दिलचस्प बना दिया है। राज्य में अब छह राज्यसभा सीटें हैं और महादिक की उम्मीदवारी के साथ उम्मीदवार सात हो गए हैं। महादिक को भाजपा ने शिवसेना के दूसरे उम्मीदवार संजय पवार की संभावना को कम करने के लिए मैदान में उतारा है। भाजपा के इस फैसले पर शिवसेना ने खरीद फरोख्त के आरोप लगाए हैं। केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बेटे और बीजेपी विधायक नितेश राणे ने शिवसेना सांसद संजय राउत पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि संजय राउत का घर तोड़ने का इतिहास रहा है। इसके पहले उन्होंने राज ठाकरे और उद्धव ठाकरे के बीच में झगड़ा लगाया था। अब उनका निशाना छत्रपति शिवाजी महाराज का घर बना है। अब वो छत्रपति संभाजी राजे के घर में ही आग लगाने में जुटे हुए हैं। राणे ने कहा कि आपको याद होगा कि जब राज ठाकरे ने शिवसेना छोड़ी थी तब उनके समर्थकों ने संजय राउत की गाड़ी में तोड़फोड़ की थी। बहुत लोगों को ये भी याद होगा कि गाड़ी को तोड़ने के पीछे वजह ये थी कि संजय राउत ने दोनों भाइयों के बीच में आग लगाने का काम किया था। राणे ने कहा कि संजय राउत के बॉडीगार्ड्स को 10 मिनट के लिए छुट्टी लेनी चाहिए और मराठा समाज को भी उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए। इसी क्रम में नितेश राणे ने उनकी तुलना शाहू जी महाराज के कुत्ते से की है। राणे ने कहा कि मैं शाहू महाराज का अभिवादन करूंगा कि उन्होंने बिल्कुल सही जगह पर संजय राउत को बैठाया है।
जैसे एक तरफ उनका कुत्ता बैठा था और दूसरी तरफ संजय राउत। साथ ही कहा कि देवेंद्र फडणवीस ने अगर संभाजी राजे को वचन दिया होता तो वो उसका पालन जरूर करते, वो चुनाव जीतकर भी आते। संभाजी राजे को उनके राज्यसभा के कार्यकाल में बीजेपी, पीएम अमित शाह और देवेंद्र फडणवीस ने उचित मान सम्मान दिया। अगर फडणवीस ने उन्हें कहा होता कि चलो आपको राज्यसभा भेजते हैं तो 101% उनकी जीत होती। कांग्रेस में राज्यसभा के उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होने के बाद काफी नाराजगी देखी जा रही है। आरोप लग रहे हैं कि सिर्फ उन्हीं को जगह मिली है जिन्हें राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा का आशीर्वाद प्राप्त है या फिर जो 10 जनपद के येस मैन हैं। दूसरे राज्यों के नेताओं को टिकट देने से भी काफी असंतोष दिख रही है। नाराजगी जाहिर करने वालों में कांग्रेस की महिला मोर्चा के महासचिव, जम्मू कश्मीर, लद्दाख और पुडुचेरी की पार्टी इंचार्ज और मुंबई महिला कांग्रेस की उपाध्यक्षा नगमा का भी नाम शामिल है। इससे पहले इसी तरह से मायूस होकर प्रियंका चतुर्वेदी और उर्मिला मातोंडकर भी कांग्रेस से निकल चुकी है। सवाल यह है कि कांग्रेस ने नगमा के मामले में वही गलती तो नहीं दोहराई है। प्रियंका चतुर्वेदी इस समय राष्ट्रीय स्तर पर संजय राउत के बाद शिवसेना की सबसे बड़ी हाई प्रोफाइल वक्ता है। पार्टी ने उन्हें राज्यसभा में भेजा है और वो सदन में पार्टी की उपनेता भी है। प्रियंका 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान अप्रैल 2019 में कांग्रेस छोड़कर शिवसेना में आई थी। तब पार्टी का भाजपा के साथ गठबंधन था। उनके पास कांग्रेस में एक अच्छी भूमिका थी और माना जाता था कि उनका युवाओं पर अच्छा प्रभाव है। प्रियंका ने इसलिए कांग्रेस छोड़ी थी कि आरोपों के मुताबिक उनके साथ यूपी के मथुरा में बदतमीजी करने वाले पार्टी कार्यकर्ताओं को कांग्रेस ने पार्टी में वापस ले लिया था। वो ऐसा समय था जब कांग्रेस राफेल के मुद्दे पर सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला कर रही थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस और टीवी डिबेट में प्रियंका उसका मुख्य चेहरा होती थी। सोशल मीडिया पर इन दिनों एक ऐसी वीडियो वायरल हो रही है जो आपको भी हैरान कर देगी। आपने शादी से जुड़े कई अजीबोगरीब रस्में देखी होगी, लेकिन सांप से जुड़ी शादी की ये रस्म जितनी खतरनाक है उतनी ही खौफनाक भी है। वीडियो में दूल्हा और दुल्हन अपनी शादी के दौरान सांपों की जयमाला एक दूसरे को पहनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। सफेद कपड़ों में दूल्हा दुल्हन एक दूसरे को खतरनाक सांपों को माला की तरह गले में पहनाते हैं। वीडियो को पूरा देखने पर आपको पता लगेगा कि जहां दुल्हन ने दूल्हे के गले में एक सांप को पहनाया तो दूल्हे ने दुल्हन के गले में एक बड़ा सा अजगर पहनाया। ये विचित्र रस्म महाराष्ट्र के बीड़ जिले के एक सुदूर गांव की है। दुल्हन पहले दूल्हे के गले में एक बड़ा सांप डालती है, जिसके बाद ये जोड़ा तस्वीर खिंचवाता है। फिर जब दूल्हे की बारी आती है तो वो एक बड़ा अजगर दुल्हन के गले में डाल देता है। शादी में शामिल होने के लिए वहां भारी लोगों की भीड़ मौजूद है। बताया जा रहा है कि दोनों लोग स्थानीय वन्यजीव विभाग के कर्मचारी हैं, जो महाराष्ट्र के बीड़ जिले में रहते हैं। बताया जा रहा है कि दोनों लोग सर्प प्रेमी हैं, जो ऐसा करके सांपों को बचाने का संदेश दे रहे हैं। मगर एक यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा, ये कौन सी शादी है? ऐसे ही एक यूजर ने कमेंट किया है कि मुझे लगता है कि तुम जैसे हो, शादी करनी है बस करनी है, खतरों से हम नहीं डरते हैं। वहीं एक यूजर ने मजे लेते हुए लिखा कि इसका क्या मतलब है, रिसेप्शन में जहर पिलाएंगे।
पुणे स्थित भारतीय मौसम विभाग ने महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में प्री मानसून बारिश की भविष्यवाणी की है। ये बारिश 30 मई से शुरू हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक महाराष्ट्र के कई जिलों में मूसलाधार बारिश की संभावना है। विभाग के अनुसार केरल की ही तरह महाराष्ट्र में भी मानसून का आगमन कम से कम चार पाँच दिन पहले हो सकता है। पुणे के प्रमुख डॉक्टर अनुपम कश्यपी ने कहा कि 30 मई से राजधानी मुंबई समेत कई प्रमुख जिलों में मूसलाधार बारिश हो सकती है। भारी बारिश का सिलसिला 3 जून तक जारी रह सकता है। इस दौरान मुंबई और विदर्भ के साथ नागपुर समेत कुछ जगहों पर बारिश की संभावना है। स्थानीय प्रशासन को बारिश के कारण उत्पन्न होने वाली विपरीत परिस्थितियों से निपटने की तैयारी करने को कहा गया है। साथ ही किसानों को भी सतर्क रहने के लिए कहा गया है। मानसूनी बारिश में अधिकतर किसान आनन फानन में कृषि कार्यों में जुट जाते हैं। डॉक्टर कश्यपी ने कहा है कि हमने 28 मई को सैटेलाइट की तस्वीरों से ये पता लगाया कि अरब सागर के ऊपर एक अच्छा बादल जो केरल या भारतीय प्रायद्वीप के नीचे है, श्रीलंका को छू रहा है और उसी प्रकार का मानसून बादल अंडमान और निकोबार पर है। बता दें कि केरल में दक्षिण पश्चिम मानसून ने 29 मई को दस्तक दे दी है। इससे पहले खबर आई थी कि छह दिनों तक रुकने के बाद दक्षिण पश्चिम मानसून दक्षिणी श्रीलंका से होते हुए केरल की ओर बढ़ने लग गया था। सिविल सर्विसेज की परीक्षा में टॉपर बनी श्रुति शर्मा ने पढ़ाई भले ही दिल्ली से की हो, लेकिन उनका नाता उत्तर प्रदेश के अपने गांव से खासा रहा है। गांव के बच्चों के बीच वे खासी पॉपुलर है। तो जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में आतंकियों ने पीएम पैकेज पर भर्ती हुई एक महिला कर्मचारी की हत्या कर दी। वहीं दिल्ली नोएडा समेत पूरे एनसीआर में सोमवार शाम चली आंधी ने एक घंटे के अंदर कई कारों को कबाड़ बना दिया। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया है कि ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान होने वाली सुनवाई में दलीलों पेश करने के लिए अधिवक्ता अदालत कक्ष में उपस्थित रहे। तो उधर पाटीदार समाज के नेता हार्दिक पटेल दो जून को भाजपा में शामिल होंगे। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सिविल सर्विसेज की परीक्षा में टॉपर बनी श्रुति शर्मा अपने गांव से खासी जुड़ी हुई है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के बस्ता गांव की रहने वाली श्रुति ने पढ़ाई भले ही दिल्ली से की हो, लेकिन उनका नाता उत्तर प्रदेश के अपने गांव से खासा रहा है। खासकर गांव के बच्चों के बीच वे खासी पॉपुलर है। बच्चों को सपने देखने और उसे पूरा करने के लिए सही दिशा में मेहनत करने की सीख देने वाली श्रुति की सफलता ने इन बच्चों को भी खासा उत्साहित कर दिया है। यूपीएससी 2021 टॉपर 26 वर्षीय श्रुति शर्मा बस्ता गांव हमेशा छुट्टियों में आती रहती है। इस दौरान वे स्थानीय बच्चों का मार्गदर्शन करने का मौका नहीं छोड़ती। वर्ष 2003 में माता पिता सुनील दत्त शर्मा और रचना शर्मा के साथ श्रुति दिल्ली शिफ्ट हो गई थी। बिजनौर में श्रुति के चाचा डॉक्टर वाई डी शर्मा अपनी भतीजी की सफलता पर गर्व करते हैं। गांव में अपना क्लिनिक और एक स्कूल चलाने वाले डॉक्टर शर्मा कहते हैं कि बेटी ने इलाके का नाम रोशन किया है। श्रुति जब भी गांव आती है, बच्चों को शिक्षा के बदलते स्वरूप के बारे में बताती है। पढ़ाई करने वाले बच्चे और युवा करियर की सलाह के लिए उसके पास दौड़े चले आते हैं। वह यहाँ स्कूल में पढ़ाती भी थी। उसकी उपलब्धियों पर सभी को बहुत गर्व है। अपने भाई और भतीजी की चर्चा करते हुए वे कहते हैं कि उनके परिवार की जड़ें उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई है। श्रुति के भाई क्रिकेट खिलाड़ी है और प्रदेश के लिए रणजी टीम में खेलते हैं।
जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में आतंकियों ने पीएम पैकेज पर भर्ती हुई एक महिला कर्मचारी की हत्या कर दी है। यह महिला कुलगाम में एक टीचर थी और 1990 में हुए पलायन के बाद उसे पीएम एम्प्लॉयमेंट पैकेज के तहत फिर से कश्मीर में बुलाकर नौकरी दी गई थी। कश्मीर घाटी के स्थानीय सूत्रों के मुताबिक आतंकियों ने स्कूल में घुसकर पहले शिक्षिका से उसका नाम पूछा और फिर उसे ए के फोर्टी सेवन से गोली मार दी। उसे कुलगाम के जिला अस्पताल पहुंचाया गया। यहाँ चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृत शिक्षिका की पहचान रजनी नाम की महिला के रूप में हुई है, जो कि सांबा की रहने वाली थी। इस महीने पीएम स्पेशल एम्प्लॉयमेंट पैकेज पर भर्ती हुए किसी कर्मचारी की हत्या की यह दूसरी घटना है। इससे पहले आतंकियों ने मध्य कश्मीर के बड़गाम जिले में राहुल भट्ट नाम के एक कर्मचारी की हत्या कर दी थी। इसी महीने 12 मई को आतंकियों ने बड़गाम की चाडूरा तहसील में राहुल भट्ट को गोली मार दी थी। इस घटना में राहुल की जान चली गई। घटना के बाद कश्मीर में पीएम स्पेशल एम्प्लॉयमेंट पैकेज के तहत भर्ती कर्मचारियों ने अपनी सुरक्षा का हवाला देते हुए सामूहिक इस्तीफे का ऐलान किया था। इसके अलावा सभी ने सुरक्षा की भी मांग की थी। दिल्ली, नोएडा समेत पूरे एनसीआर में सोमवार शाम चली आंधी ने एक घंटे के अंदर कई कारों को कबाड़ बना दिया। पेड़ और एसी गिरने से कई बार बाइक्स को नुकसान हुआ। तूफान थमने के बाद अपनी शान की सवारी की यह हालत देख कार मालिकों के दिल से आह निकल गई। अब सवाल यह है कि कुदरत की इस शरारत का बिल फटेगा किस पर। व्हीकल इंश्योरेंस लेने के दौरान आमतौर पर लोग थर्ड पार्टी डैमेज के बारे में ज़्यादा सोचते हैं या फिर खुद को होने वाले नुकसान के बारे में, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि वास्तव में प्राकृतिक आपदाओं जैसे कि बाढ़, भूकंप और भूस्खलन के कारण कार को होने वाले नुकसान के बारे में सोचते हैं। जिन व्हीकल ओनर्स ने अपनी गाड़ी का कॉम्प्रिहेंसिव मोटर इंश्योरेंस लिया होगा, उन्हें इस स्थिति में भी बीमा क्लेम मिलेगा। यह इंश्योरेंस आपको दुर्घटना, चोरी या किसी थर्ड पार्टी को आपके द्वारा हुए नुकसान जैसे जोखिमों से सुरक्षित रखता है। चाहे प्राकृतिक आपदा हो या सांप्रदायिक दंगा, हर तरह की जोखिम से आपका व्हीकल बीमा कवर के दायरे में रहता है। हालांकि इस बीमा पॉलिसी में किसी भी तरह का मैकेनिकल और इलेक्ट्रिक नुकसान शामिल नहीं होता है। अगर किसी दुर्घटना के बिना ही टायर ट्यूबों में कोई नुकसान होता है तो बीमा कंपनी इसे कवर नहीं करती है। इसके अलावा नशीले पदार्थ के साथ ड्राइविंग करने पर गाड़ी में हुए नुकसान इसमें कवर नहीं किए जाते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया है कि ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान होने वाली सुनवाई में दलीलों पेश करने के लिए अधिवक्ता अदालत कक्ष में उपस्थित रहे। साथ ही अदालत ने ऐसे कुछ मामलों की सुनवाई टाल दी जिनमें अधिवक्ता वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उपस्थित हुए थे। न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी और न्यायमूर्ति बीवी नागरत्ना की अवकाश पीठ ने कहा कि न्यायाधीश रोजाना अदालत आ रहे हैं और उचित होगा कि मुकदमों में दलीलें पेश करने के लिए अधिवक्ता भी अदालत आए। पीठ ने कहा कि हम रोज अदालत आ रहे हैं, आप भी आ सकते हैं और अपनी दलीलें पेश कर सकते हैं।
अदालत कक्ष में मौजूद अधिवक्ताओं पर हम ध्यान देंगे। पहले पीठ ने डिजिटल तरीके से पेश हुए वरिष्ठ अधिवक्ता मुकुल रोहतगी द्वारा एक मुकदमे की जल्दी सुनवाई करने का अनुरोध ठुकरा दिया। अदालत ने उनसे कक्ष में पेश होकर दलीलें पेश करने को कहा। पीठ ने कहा कि जब आप अदालत कक्ष में नहीं है तो हम आप पर ध्यान क्यों दें। अन्य अधिवक्ता अवकाश के दौरान यहाँ है। रोहतगी ने उसके बाद मामले को कल तक के लिए स्थगित करने का अनुरोध किया है और कहा है कि वे कल कक्ष में उपस्थित होकर दलीलें देंगे। पाटीदार समाज के नेता हार्दिक पटेल 2 जून को भाजपा में शामिल होंगे। उन्होंने बीते दिनों ही कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। वो गुजरात कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष थे, लेकिन उपेक्षा के चलते नाराज चल रहे थे। वो गांधीनगर स्थित भाजपा मुख्यालय पहुंचकर पार्टी में शामिल होंगे। खुद हार्दिक पटेल ने 2 जून को भाजपा में शामिल होने की पुष्टि की है। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल मौजूद होंगे और उन्हें भाजपा की सदस्यता दिलाएंगे। हार्दिक पटेल के भाजपा में शामिल होने के आयोजन को भाजपा ग्रैंड इवेंट में तब्दील करना चाहती है। कहा जा रहा है कि हार्दिक पटेल के साथ ही 15,000 अन्य लोग भाजपा में शामिल होंगे। हार्दिक का भाजपा में शामिल होना पाटीदार राजनीति के लिए अहम माना जा रहा है। गुजरात में 2015 में हुए पाटीदार आरक्षण आंदोलन का हार्दिक पटेल प्रमुख चेहरा थे। कांग्रेस में उनकी एंट्री के बाद पार्टी मान रही थी कि उसे पाटीदार समाज का समर्थन मिलेगा, लेकिन 2017 के विधानसभा चुनाव में अपेक्षाकृत बेहतर प्रदर्शन के बाद भी वो सत्ता से दूर ही रह गई थी। अब उनके भाजपा में जाने के बाद कांग्रेस के लिए चुनाव से पहले ये करारा झटका है। वो पहले ही लगातार नेताओं के पलायन से जूझ रही है। हालांकि हार्दिक पटेल को लेकर भाजपा की ओर से कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। उधर पाटीदार आंदोलन के दौरान एक मामले को लेकर हार्दिक को कोर्ट ने राहत दी थी। ऐसे में हार्दिक के चुनाव लड़ने का रास्ता भी साफ हो गया है। ऐसे में अब तय हो गया है कि हार्दिक पटेल बीजेपी के टिकट पर विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। दुनिया के सबसे रहस्यमयी, महंगी और चर्चित तस्वीर मोनालिसा पर फ्रांस की राजधानी पेरिस में एक दर्शक ने हमला कर दिया। तो यूक्रेन के मारियापुल शहर के अजोवस्टल स्टील प्लांट में रूसी सैनिकों के सामने सरेंडर करने वाले सैकड़ों यूक्रेनी सैनिकों को मौत की सजा सुनाई जा सकती है। वहीं रूस के खुफिया अधिकारी ने दावा किया है कि राष्ट्रपति पुतिन को डॉक्टरों ने 3 साल का वक्त दिया है। कैंसर धीरे-धीरे बढ़ रहा है और उनकी आंखों की रोशनी जा रही है। इसी बीच पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्यमंत्री महमूद खान को अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि अगर नेता ने अगले 24 घंटे के भीतर 10 किलो गेहूं के आटे की बोरी की कीमत घटाकर 400 रुपये नहीं की तो वो अपने कपड़े बेच देंगे और लोगों को सस्ता आटा खुद उपलब्ध कराएंगे। तो उधर प्रशांत महासागर क्षेत्र के 10 द्वीपीय देशों को साधने की चीन की कोशिशों को करारा झटका लगा है। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दुनिया की सबसे रहस्यमय, महंगी और चर्चित तस्वीर मोनालिसा पर फ्रांस की राजधानी पेरिस में एक दर्शक ने हमला कर दिया। हमलावर ने इस पेंटिंग को पहले केक से पोत दिया और उसके बाद तस्वीर को सुरक्षित रखने के लिए लगाए गए शीशे को तोड़ने की कोशिश की। इस अचानक हुए हमले में पेंटिंग को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। बताया जा रहा है कि पर्यावरण के नाम पर पब्लिसिटी स्टंट करने के लिए आरोपी ने यह हमला किया। पेरिस के अभियोक्ता कार्यालय ने बताया कि सोमवार को एक 36 वर्षीय व्यक्ति को रविवार को हुई इस घटना के बाद हिरासत में ले लिया गया है। सांस्कृतिक कलाकृति को नुकसान पहुंचाने के आरोप में जांच शुरू हो गई है।
सोशल मीडिया में वायरल हो रहे वीडियो में दिखाई दे रहा है कि एक व्यक्ति वीक पहनकर व्हीलचेयर पर बैठकर पहुंचा। उसने लिपस्टिक लगा रखा था। आरोपी व्यक्ति ने म्यूजियम की गैलरी में गुलाब के फूल भी फेंके। आरोपी की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। हमलावर पहले खुद को एक वृद्ध महिला दिखाने की कोशिश की और फिर अचानक से व्हीलचेयर से खड़ा हो गया। इसके बाद उसने मोनालिसा की बुलेट प्रूफ तस्वीर पर हमला कर दिया। उसने तस्वीर पर केक भी पोत दिया। इस पेंटिंग को करीब 500 साल पहले मशहूर पेंटर लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था। विंची ने यह पेंटिंग साल 1503 में बनाना शुरू किया था और 14 साल बाद यह पेंटिंग बनकर तैयार हुई थी। मोनालिसा के सिर्फ होंठ बनाने के लिए लियोनार्डो दा विंची को 12 साल लग गए थे। मॉस्को समर्थक अलगाववादी अधिकारी के मुताबिक यूक्रेन के मारियुपोल शहर के अजोवस्टल स्टील प्लांट में रूसी सैनिकों के सामने सरेंडर करने वाले सैकड़ों यूक्रेनी सैनिकों को मौत की सजा सुनाई जा सकती है। पूर्वी यूक्रेन के दोनेत्स्क पीपुल्स रिपब्लिक के न्यायमंत्री यूरी सिरोवात्को ने कहा कि पकड़े गए यूक्रेनी सैनिकों की सजा के बारे में रूस की अदालत फैसला करेगी। ऐसे अपराधों के लिए देश में अधिकतम मौत की सजा का प्रावधान है। गौरतलब है कि यूक्रेन के दक्षिण पूर्वी इलाके में अजोव सागर के पास रणनीतिक रूप से संवेदनशील मारियुपोल बंदरगाह के करीब महीने भर से अजोवस्टल स्टील वर्क्स के भूमिगत सुरंगों में छिपे सैकड़ों यूक्रेनी सैनिकों ने रूसी सैनिकों के सामने सरेंडर कर दिया था। अपने सैनिकों को छुड़ाने के लिए कीव ने कहा है कि वो सैनिकों की अदला बदली करना चाहता है, लेकिन मॉस्को की तरफ से इशारा मिल रहा है कि वो पहले पकड़े गए सैनिकों के खिलाफ मुकदमा चलाना चाहता है। जानकारी के मुताबिक जिन यूक्रेनी सैनिकों ने रूसी सैनिकों के सामने आत्मसमर्पण किया वो अजोव रेजिमेंट के सदस्य थे, जो पहले अर्धसैनिक बलों की यूनिट थी और जिसे यूक्रेनी सेना में शामिल किया गया था। हालांकि पकड़े गए यूक्रेनी सैनिकों को छुड़ाने के लिए डिप्लोमेटिक स्तर पर भी कोशिशें शुरू हो गई है। फ्रांस और जर्मनी के नेताओं ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को फोन कर उनसे पकड़े गए यूक्रेनी सैनिकों को छोड़ने का आग्रह किया था। रूस के एक खुफिया अधिकारी ने दावा किया है कि राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को डॉक्टरों ने 3 साल का वक्त दिया है। कैंसर धीरे धीरे बढ़ रहा है और इस वजह से उनकी आंखों की रोशनी भी जा रही है। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से मीडिया में इस तरह की खबरें आ रही है कि राष्ट्रपति पुतिन की सेहत दिनों दिन खराब हो रही है। हालांकि रूस के विदेश मंत्री सर्जेई लावरोव ने इस बात को सिरे से खारिज कर दिया कि पुतिन बीमार है। सर्जेई ने कहा कि राष्ट्रपति पुतिन के अंदर बीमारी का कोई लक्षण नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक एफएसबी ऑफिशनल ने यूके में रहने वाले रूस के पूर्व जासूस कारिपिको को संदेश भेजकर यह जानकारी दी थी। इस संदेश में लिखा गया था कि उन्हें जोर से सिरदर्द होता है। जब वह टीवी पर आते हैं तब उन्हें बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा हुआ पेपर दिया जाता है। अक्षर इतने बड़े होते हैं कि पेज में कुछ ही वाक्य आ पाते हैं। उनकी नज़र बहुत तेज़ी से कम हो रही है। इसके अलावा एक रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि उनके लिम्स भी धोखा दे रहे हैं। इसी महीने ऐसी खबरें भी आई थी कि पुतिन को अपने एब्डोमेन से फ्लूइड निकलवाने के लिए सर्जरी करवानी पड़ी थी। बिना किसी गड़बड़ी के उनका ऑपरेशन हो गया था। हालांकि रूस की सरकार की तरफ से उनकी सेहत को लेकर किए गए ये दावे खारिज कर दिए जाते हैं। विदेश मंत्री ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि इस तरह से कोई किसी की बीमारी का पता लगा सकता है।
बता दें कि पुतिन दो दशक से रूस की सत्ता पर काबिज है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्यमंत्री महमूद खान को अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि अगर नेता ने अगले 24 घंटे के भीतर 10 किलो गेहूं के आटे की बोरी की कीमत घटाकर 400 रुपये नहीं की तो वह अपने कपड़े बेच देंगे और लोगों को सस्ता आटा खुद उपलब्ध कराएंगे। जनसभा में सियासी गर्मी की गूंज पीएम के संबोधन से भी सुनाई दी। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर निशाना साधते हुए कहा कि उन्होंने देश को अब तक की सबसे ज़्यादा महंगाई और बेरोजगारी का तोहफा दिया है। पीएम शरीफ ने इमरान खान के नेतृत्व वाली सरकार की निंदा करते हुए कहा कि वह पाँच मिलियन घर और एक करोड़ नौकरियां देने के अपने वादे को पूरा करने में विफल रहे और देश को आर्थिक संकट में धकेल दिया। मैं आपके सामने घोषणा करता हूं कि मैं अपना जीवन कुर्बान कर दूंगा, लेकिन इस देश को समृद्धि और विकास के रास्ते पर रखूंगा। बलूचिस्तान चुनाव पर बोलते हुए पीएम ने कहा कि लोगों ने उन पर विश्वास किया और उनके पक्ष में मतदान करने के लिए बाहर आए हैं। ऐसा बहुत कम ही होता रहा है। शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान जो सार्वजनिक रूप से सभी को अपमानित करते हैं, उन्होंने पेट्रोलियम उत्पादों की कीमतों में ऐसे समय में कमी की थी जब दुनिया भर में दरें बढ़ रही थी। उन्होंने ऐसा तब किया था जब उन्हें पता था कि वे अविश्वास प्रस्ताव के जरिए सत्ता से बाहर कर दिए जाएंगे। शरीफ ने अपने भाई और पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की भी जमकर तारीफ की। प्रशांत महासागर क्षेत्र के 10 द्वीपीय देशों को साधने की चीन की कोशिशों को करारा झटका लगा है। हाल ही में सोलोमन द्वीप के साथ सुरक्षा करार कर अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों की चुनौती बढ़ाने वाली चीन को 10 देशों के साथ करार की उम्मीद थी। चीन के विदेश मंत्री वांग यी यही उम्मीद लेकर मीटिंग के लिए फिजी पहुंचे थे, लेकिन किसी समझौते पर सहमति नहीं बन सकी। इस मीटिंग में Samoa, Tonga, Kiribati, Papua, New Guinea, Vanuatu, Solomon द्वीप आदि के नेता शामिल थे। दरअसल वांग यी इन दिनों सात द्वीपीय देशों की यात्रा पर है। ऐसे में इन देशों के साथ करार न हो पाना चीन के लिए करारा झटका है। हालांकि इस दौरान वांग यी ने द्वीपीय देशों से कहा कि वे चीन की महत्वाकांक्षाओं को लेकर किसी भी तरह का डर अपने मन में न रखें। रिपोर्ट के मुताबिक द्वीपीय देशों में से कई ने समझौते के कुछ तत्वों को लेकर आपत्ति जाहिर की थी। दरअसल चीन ने साउथ पैसिफिक रीजन में अपना कूटनीतिक दखल बढ़ाने का प्रयास किया है, जबकि यहाँ क्षेत्रीय शक्ति ऑस्ट्रेलिया और उसके साथ मिलकर अमेरिका भी अपना वर्चस्व बनाए रखने की कोशिश में है। चीन के दखल को लेकर चिंताएं भी जाहिर की जाती रही है, लेकिन ड्रैगन ने इन्हें खारिज करते हुए कहा था कि उसका लक्ष्य किसी तीसरे देश को टारगेट करना नहीं है। शी जिनपिंग के हवाले से यह भी कहा गया कि हमारे लिए यह अहम नहीं है कि देश कितना बड़ा है, हमारा मकसद यही है कि द्वीपीय देशों के साथ दोस्ताना संबंध मजबूती के साथ बने रहे।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।